हम लाते हैं टॉप न्यूज आपके फेवरिट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरिट वीडियो की तरफ अब वो स्रुष वीडियो के चैन्सर बन गया है तो मेरे पास थोड़ा सा लिए का हिसा बचा है दक्तर ने भी ये का है कि आप अपरिशन करा कि पहस थोड़ाना में हुक्मरानों जुल्फिकार की पोकार सुनो जुल्फिकार की आखरी खाहिश एहले खाना से मुलाकात जिगर के कैंसर में मुद्थिकार के लिए सिर्फ तीन माह जिन्दा रहने की उमीद बुड़ी मामता की हकुमत से इंडोनेशियन सदर के सामने मौामला उठाने की अपील मुनशियात के जुटे लजाम में दो साल पहले जुल्फिकार को इंडोनेशिया में मौत की सजा सुनाई गई पाकिस्तान से रिक्वेस्ट है उसको बाकिस्ट है जुल्फिकार की पुकार इंडोनेशियन सादर के सामने उठाएंगे वजीर खारजा खाजा आसफ की ट्वीट दफ्तर खारजा भी मतहरक तर्जमान कहते हैं जुल्फिकार की रहाई के लिए पाकिस्तान का सिफारत खाना और दफ्तर खारजा मसलसल राबते में है मसला इंडोनेशिया के साथ हर फॉरम पर उठाया जाएगा जुल्फिकार की बुकार पाकिस्तानियों की आबास बन गई पार्लिमेंटेरियन्स की भी बेगुना पाकिस्तानी को वापस लाने के लिए हकूमत से एक्डमाद करने की अपील मौामला हल करने के लिए खुद भी किरदार अदा करने की यकीन दिहानी पाकिस्तान भरकी अवाम ने भी ofereकार को वापस लाने के लिए हुकौमत से फ़री कारवाई करने का मुटालबा कर दिया हुकूमते पाकिस्तान से मुटालबा करते हैं इंडुनेशे हुकूमत से मुटालबा करें अपील करें के उसको रहा करें सफरी दस्तावाज़ात बनाएं और उनको जल्द जल्द पाकिस्तान लाएं एक अच्छा मौका है कल इंडोशा का सदर आ रहा है अगर बात कर ली जाए तो मैंने ख्याल में यह मसला हाल हो सकते है गुजारिश करते हैं अपनी गवर्मेंट से ता कि वो इंडनेशन गवर्मेंट से बात करें उसके रहाई के लिए डनेशन गवर्मेंट से अपील करता हूँ कि इंसान अमधर्दी की बिनाद पर जो है जो है जल्द फिकार को पकिस्तान आने तो ज़ाँ पीड साब ने बेरी दर्खास पर ये जो एक जो तारीक शुरू की उसमें एतजाज के होाले से मेरवानी की उसको मेरे दर्खास पर खत्म कर दिया वजिरियाला पंचाब ने पीर उफ सेयाल को मना लिया सरगोधा जाकर हमीद्दीन सेयाली से मुलाकाथ पीर उफ सेयाल ने एतजाज की कॉल मनसूख कर दी मीडिया से गुफटगू में वजिरियाला पंचाब ने कहा खत्म नबूत पर एमान हर मुसल्मान के अकीदे का लास्मी जुजब है कमेटी बना दी है जो सेयाली साहब से मौामलाग पर गुफटगू करेगी आसिफ लिजबतारी ने सीपैक पर दस्तखत किये तो मनसूबे क्यों शुरू ना किये वो पहले अपनी करप्शन और लूट मार का हिसाब दें वजिरियाला शेबाद सुरीफ के मन्री बहाउदीन सेवार कहते हैं इमरान खान दिन रात जूट बोलता है 24 जन्वरी को ड्राउन हमला अफगान महाजर केम्प पर किया गया जस हदफ को निशाना बनाया गया वो अफगान महाजर केम्प में चुपा था डीजी आईस पीयार की ट्वीट कहा ये पाकستان के मौकिफ की ताइद है कि देश्चत गर्द अफगान महाजर केम्पों में छुप जाते हैं मीडिया रिपोर्ट्स में संसरी केस इनकिशाफात पर सुप्रीम कोर्ट का जैनब कतल केस में एक और अजखुद नोटिस चीफ जस्टिस ने मल्zem इमरान के तहफुझ की जिम्थाफुँदाफी आई जी को सौब दी तफ्तिशी टीम को मल्zem के बैंक अकाउट्स की मालूमात फराहं करने का हुकम रिपोर्ट पीर तक तलब महकमा दाखला पंजाब का मुल्जिम इम्रान के बैंक अकाउंट्स की तहकीकात का हुकम नकीब के लवाहिकीन को इनसाफ वराहम किया जाएगा गवरनर सेंड मुहमद जुबेर की पश्टून केमिनिटी के वफ्ट को यकिन देहानी गवरनर हाउस में मुलाकात के दौरान कहा कोई भी शक्स कानून से बालतर नहीं दूसरी तरफ खुसूसी टीमों की तश्कील के बावजूद रावनवास सिंद पुलिस की नजरों से ओजल जिला मलीर के 17 थानों के हेड महररों को काम से रुख दिया गया एहल खाना से ताजियत मेडिया से गुफटगू में कहा सीसी टीवी फुटेज की मदद से मुलवस अफसरों के खिलाफ कारनवाई करेंगे इल्जामात लगाना आसान लेकिन साबित करना बहुत मुश्किल है इल्जामात साबित ना होने पर अफसर को बहाल भी किया जा सकता है मदीहा कयानी और साबिक S.S.P. मुकदस हैदर के मुलवस होने के शवाहिद नहीं मिले इंतजार कतल केस में CTD की अब्तदाई रिपोर्ट तयार मुकाबले से पहले मदीहा का सिर्फ आठ रोज से इंतजार के साथ मेसेज़स पर राबता था S.M.S. पर भी गुफटगू आमसी हुई आज इंतजार के मज़ीद दोस्तों के बयानात रिकॉर्ड होंगे पाकिस्तान के तवानाई बहरान पर काबू पालिया मुल्क में जम्हूरियत मजबूत हो रही है वदीर आजम शायद खाकान अबासी का डैवस में खिताब सावात की बेटी मलाला यूसफ जई का भी वर्ड एकॉनॉमिक फॉरम में इसहार ख्याल कहा दुनिया भर में लड़कियों की तालीम हासिल करना तमाम मुमाली के रहनुमाओं की अबवली न तरजी होनी चाहिए वर्ड का मैरेज्मेंट प्लैन बना कर दें वर्ड कप 2019 की तैयारी कर रहे हैं बलोचस्तान में अमन लोटने लगा तुर्बत FC हेटकॉर्टर्स में तक्रीफ पंदरा अहम कमांडों समय दो सौ फरारी हत्यार डाल कर कामी धारे में शामिल वसिर्याल अब्दुल्कुदुस बजिंजो और कमांडर सद्रन लेफटरन जेनरल आसिम सलीम बाजवा की भी तक्रीब में शरकत आइंदा बरस तिलोर की शिकार पर पाबंदी आइड लाहूर हाई कोर्ट ने केस का फैसला सुना दिया नायाब नसल के परिंदों का सर्वे मुकमल करने की भी धायत तमाम विजारतों और मेहकमों को अदालती एहकमात पर अमल तरामत करने का हुकम दे दिया किया महकमे सिहत पंजाब की कारकरदगी सवालिया निशान बन गई मुल्तान समय जनूबी पंजाब में सीजनल इंफ्लین्जा पर गाबू ना पाया जा सका आज पिर निश्टर अस्पताल में जिरे लाज मजीद तीन मरीज दम तोड़ गए मरने वाले तीनों मरीजों का तालू काने वाल से था तर्जमान निश्टर अस्पताल के मताबक अब तक मरने वालों की मजमुई तादाग 35 हो गई मैं हूँ जमील सुखेरा हेडलाइन्स आपने जानी बुलिटन में सबसे पहले बात होगी जुल्फिकार की आखरी खाहिश की जुल्फिकार की पुकार सुनो जुखर के कैंसर में मुट्ला जुल्फिकार के लिए सिर्फ तीन माँ जिंदा रहने की उमीद है बुडी मामता की हकूमत से इंडोनेशियन सदर के सामने मौामला उठाने की अपील आपको अपडेट करते चले के मुनशियात के जूटे इल्जाम में दो साल पहले जुल्फिकार को इंडोनेशिया में मौत की सजा सुनाई गई थी मौामला इंडोनेशियन सदर के सामने उठाएंगे वजीर खारजा खाजा आसिफ की ट्वीट तर्जमान दफ्टर खारजा कहते हैं कि जूल्फिकार की रहाई के लिए पाकिस्तान का सिफारत खाना और दफ्टर खारजा मसलसल राब्ते में है मसला इंडोनेशिया के साथ हर फौरम पर उठाया जाएगा जूल्फिकार की आखरी खाहिश है कि एहल खाना से मुलाकात हो सके वो पाकिस्तान आ सके खुदा का वास्ता करके उसके हाल पे रहम करते उसे अपने मेर्माईयों में बेही दें इंडोनेशिया की जेल में कैद ये पाकिस्तानी जिंदगी और मौत की जंग लड़ा है मनश्यात के मुकदमे में सबूत पूरे मिले ना ही शवाहिद फिर भी जूल्फिकार को मौत की सजा सुना दी गई जब एक्सप्रेस न्यूज ने मौमला उठाया तो इंवेस्टिगेशन को कमजोर मान कर सजाक तो रोक दी गई लेकिन जुल्फिकार को रहाई नहीं मिली अब इस मजबूर पाकिस्तानी जुल्फिकार को कैंसर हो गया है और इंडोनेशन डॉक्टर्स ने ये भी बता दिया है कि जुल्फिकार के पास जिंदगी के सिर्फ तीन से च्छे माँ बचे हैं अब इस मजबूर पाकिस्तानी के पास तो इतना वक्त भी बाकी नहीं बचा कि वो अपने मुकदमे में बेगुना ही साबित कर सके जब से यहां घरवालों को ये पता चला है कि इंडोनेशन जेल में जुल्फिकार की सांसें घटती जा रही है तो हर गुजरता लमा इन पर मौत बन कर गुजर रहा है एकस्प्रेस न्यूज एक बार पिर इस मजबूर खानदान की पुकार लाया है कि खुदा के लिए जुल्फिकार को वापिस लाओ ये पुकार कैदी जुल्फिकार के प्यारों की ही नहीं ये पुकार कैदी जुल्फिकार के प्यारों की ही नहीं एकस्प्रेस न्यूज की भी है बलके वतने अजीज के हर शहरी की है हकुमत पाकिस्तान और इंडोनेशियन सदर के लिए इस बिमार और मजबूर पाकिस्तानी की जिन्दगी के चंद माँ देना कोई मसला ही नहीं लेकिन ये तब ही मुम्किन है जब इसे अपना समझा जाए दफ्तर खारजा के हुकाम को 2016 में भी ये अपील रो रो कर सुनाना पड़ी लेकिन अब वक्त आ गया है कि पाकिस्तानी हुकाम और शेहियों ने ये दर्दनाक आवाज ना सुनी तो खच्छा है कि कहीं जल्फिकार को देर ना हो जाए इंडोनेशिया में नाकरदा गुनाह की सजा काटने वाला जल्फिकार कैंसर जैसे मुजी मर्स का शकार बना तो पाकिस्तान में मौजूद घरवालों पर गयामत तूट पड़ी जल्फिकार के बेटे और अजीजों ने जहां अपने प्यारे की वापसी के लिए पाकिस्तान और इंडोनेशिया की हुकूमत के आगे हाथ पहला दिये हैं वही बेबस माँ ने अपने लखते जगर के लिए अल्लह के सामने जोली भी पहला दी है आंखों में आंसू, होंटों पर दुआ, बारगाहे इलाही में उठे ये हाथ उस मा के हैं जिसका लखते जिकर इंडोनेशिया की एक जेल में जिन्दगी की जंग लड़ रहा है जल्फिकार को मुनशियात के केस में नाकाफी शवाहित के बावजूद मौत की सजा सुनाई गई 2016 में सजा पर अमल दरामत का हुकम आया मगर एक्सप्रेस न्यूज जल्फिकार की पुकार बन गया जल्फिकार की सजा मौत तो टल गई मगर जेल की सख्तियों और तशद्द ने उसका जिगर चलनी कर दिया और यूँ जल्फिकार कैंसर जैसे मूजी मर्स का शिकार बन गया डॉक्टर्स का कहना है जल्फिकार आहिस्ता आहिस्ता मौत की वादी में उतर रहा है ऐसे में जल्फिकार के रिष्टेदार हुकूमत पाकिस्तान और इंडनेशिया के सदर से अपने प्यारे की वापसी की अपील करते दिखाई देते हैं जल्फिकार का बेटा और खांदान के दूसरे बच्चे भी दोनों मुलकों की हुकूमतों से मदद के तलबकार है इंडनेशिया में कैद जल्फिकार हर गुजरते दिन के साथ मौत के खिलाफ जंग हार रहा है और घरवाले इस हालत में जल्फिकार को अपने दर्मयान देखने के खाहिश मंद है हकूमत पाकिस्तान इंसानी हमदर्दी की बन्याद पर मौामला उठाए तो जल्फिकार की वतन वापसी मुम्किन हो सकती है मिया स्लम एक्सप्रेस निउज लाहौर वजिर खाज़ा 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 आसिफ का कहना है कि पाकिस्तान के दोरे के दोरान वजिर आसम जल्फिकार का मौामला इंडोनेशियन सदर के सामने उठाएंगे वजिर खारजा खाजासिफ ने अपने ट्वीट में कहा कि वजिर आजम शाहिद खाकानबासी इंडोनेशियन सदर और हुकाम के साथ इंडोनेशिया में कैज जल्फिकार का मौामला उठाएंगे और इसकी बिगड़ती हुई सेहत की बिना पर उसकी वतन वापसी की दर्खास करेंगे। Mr. Zulfikar was arrested in Indonesia on 21st November 2004 on charges of drug smuggling. Mr. Zulfikar Ali has requested for clemency due to his deteriorating health. Our mission and the Ministry of Foreign Affairs are taking all possible measures to take up the matter with the relevant authorities in Indonesia. झाल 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 झाल